हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं education point official YouTube channel. आज के इस वीडियो में बिहार बोर्ड के बारहवीं क्लास के हिंदी 100 मार्क्स का जो पुस्तक है दिगंत भाग दो, उसका गद्य खंड का चौथा पाठ अर्धनारीश्वर के सभी महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आज की वीडियो की शुरुआत करने से पहले अर्धनारीश्वर और जो इसके लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर, उनका संक्षिप्त परिचय लेते हैं। अर्धनारीश्वर जो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा लिखा गया एक बहुत ही प्रचलित निबंध है। रामधारी सिंह दिनकर जिनका जन्म 23 सितंबर 1908 ईस्वी को हुआ और इनका निधन 24 अप्रैल 1974 ईस्वी को हुआ था। हिंदी के एक प्रमुख लेखक, कवि व निबंधकार थे। वे आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस के कवि के रूप में स्थापित हैं। दिनकर जी का जन्म 24 सितंबर 1908 ईस्वी को बिहार के बेगूसराय जिले के सिमरिया गांव में हुआ था। उन्होंने पटना विश्वविद्यालय से बीए किया। उन्होंने संस्कृत, बांग्ला, अंग्रेजी और उर्दू का गहन अध्ययन किया था। दिनकर स्वतंत्रता पूर्व एक विद्रोही कवि के रूप में स्थापित हुए और स्वतंत्रता के बाद राष्ट्र कवि के नाम से जाने गए। यानी कि रामधारी सिंह दिनकर को राष्ट्र कवि के रूप में पूरा हमारा राष्ट्र भारत जानता है। वे छायावादोत्तर कवियों की पहली पीढ़ी के कवि थे। इसका अर्थ यह हुआ कि वे छायावादोत्तर युग के कवि थे। एक और एक और उनकी कविताओं में ओज, विद्रोह, आक्रोश और क्रांति की पुकार है, तो दूसरी ओर कोमल श्रृंगारिक भावनाओं की अभिव्यक्ति है। इन्हीं दो प्रवृत्तियों का चरम उत्कर्ष हमें उनकी कुरुक्षेत्र और उर्वशी नामक कृतियों में मिलता है। इनकी सबसे महत्वपूर्ण कृति में अगर देखा जाए तो उर्वशी का नाम आता है। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं और अर्धनारीश्वर जो निबंध है इसका सबसे पहला क्वेश्चन, दिनकर जी द्वारा रचित युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति है। आपके पास चार ऑप्शन है, नीलकुसुम, कुरुक्षेत्र, द्वंद्व गीत, रसिम रथी। तो इसका सही जवाब है कुरुक्षेत्र, यानी कि option B is the right answer. आइए अगले प्रश्न पर आते हैं। अर्धनारीश्वर कल्पित रूप है शिव और पार्वती का, राम और सीता का, राधा और कृष्ण का, विष्णु और लक्ष्मी का। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, शिव और पार्वती का। प्रश्न संख्या तीन पर आते हैं। गांधारी थी, गांधारी कौन थी? दुर्योधन की माँ, कृष्ण की माँ, अर्जुन की माँ, बलराम की माँ। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, दुर्योधन की माँ थी। अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या चार, प्रेमचंद क्या थे? गीतकार, कथाकार, फिल्मकार, संगीतकार। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, प्रेमचंद एक कथाकार थे। Come to the next question.
दिनकर का जन्म कब हुआ था? इसका सही जवाब है 23 सितंबर 1908 ईस्वी को, जैसा कि आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में भी बताया गया। अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रश्न संख्या छह, दिनकर किस युग के कवि हैं? भारतेंदु भारतेंदु युग, छायावादी युग, छायावादोत्तर युग, नव काव्यांदोलन युग। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, छायावादोत्तर युग के कवि हैं। प्रश्न संख्या सात पर आते हैं, संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? गुलाबदास, हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य सीताराम चतुर्वेदी, रामधारी सिंह दिनकर। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, रामधारी सिंह दिनकर की रचित ये कृति है संस्कृति के चार अध्याय। Come to the question number eight, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई है? शुद्ध कविता की खोज, पुनर् पुनर्नवा, स्मृति की रेखाएं, कविता के नए प्रतिमान। तो इसका सही जवाब है शुद्ध कविता की खोज, ऑप्शन ए। प्रश्न संख्या नौ पर आते हैं, अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है? नामवर सिंह, रामधारी सिंह दिनकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल। इसका सही जवाब है रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन बी। प्रश्न संख्या दस पर आते हैं, रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी है? उसने कहा था जूठन, तिरिछ, अर्धनारीश्वर। ऑब्वियसली स्पष्ट रूप से इस, से इसका सही जवाब अर्धनारीश्वर है, यानी कि ऑप्शन डी। प्रश्न संख्या ग्यारह पर आते हैं, दिनकर जी का जन्म बिहार के किस जिले में हुआ था? समस्तीपुर, बेगूसराय, पटना, भोजपुर। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, दिनकर का जन्म बेगूसराय जिले में हुआ था। प्रश्न संख्या बारह पर आते हैं, अर्धनारीश्वर में किस गुण का समन्वय है? नारी के, पुरुष के, नारी और पुरुष दोनों के, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है प्रश्न ऑप्शन संख्या ऑप्शन सी, नारी और पुरुष दोनों। अगले प्रश्न पर आते हैं, दिनकर जी की पहली काव्य पुस्तक कौन सी है? कुरुक्षेत्र, हुंकार, रसवंती, प्रणभंग। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, प्रणभंग। प्रश्न संख्या चौदह पर आते हैं, दिनकर जी की पहली कविता किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? छात्र सहोदर, छात्र पत्रिका, छात्र मित्र, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, छात्र सहोदर में प्रकाशित हुआ था। प्रश्न संख्या पंद्रह, दिनकर जी की पहली कविता कब प्रकाशित हुई? 1920, 1925, 1930, 1935। इसका सही जवाब है 1920 में दिनकर जी की पर, प्रथम कविता प्रकाशित हुई थी। दिनकर जी के अनुसार यदि पति विचार है तो पत्नी क्या है? पति विचार है तो पत्नी क्या है? बुद्धि, समझ, भावना, इनमें से कोई नहीं। तो भावना यानी कि फीलिंग, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी।
प्रश्न संख्या सत्रह पर आते हैं। बुद्ध ने नारियों को कौन सा अधिकार दिया? संन्यास लेने का, भिक्षुणी होने का, पति के त्याग का, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है भिक्षुणी होने का। Option B is the right answer. Come to the next question, question number eighteen. पुरुष जब नारी के गुण लेता है तब वह देवता बन जाता है, किंतु नारी जब नर के गुण सीखती है तब वह राक्षस हो जाती है। यह किसका कथन है? दिनकर जी का, रविन्द्रनाथ का, प्रेमचंद का, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब ऑप्शन सी है, प्रेमचंद। प्रश्न संख्या 19 पर आते हैं। अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है? निबंध, कहानी, एकांकी, व्यंग। शुरू में जैसा कि मैंने आपको बताया कि अर्धनारीश्वर निबंध है जो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा रचित है। प्रश्न संख्या 20 पर आते हैं। किसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में नारीत्व का साधना की थी? नारीत्व की साधना की थी तो इसका सही जवाब है गांधी जी ने की थी। प्रश्न ऑप्शन ए सही जवाब ऑप्शन ए। प्रश्न संख्या 21 पर आते हैं। अर्धनारीश्वर शंकर और पार्वती का किस प्रकार का रूप है? यथार्थ, कल्पित, आदर्श, वास्तविक। इसका सही जवाब जो है विकल्प बी कल्पित रूप है। प्रश्न संख्या 22 पर आते हैं। प्रेमचंद के अनुसार नारी जब पुरुष के गुण सीखती है तब वह क्या हो जाती है? आकर्षक, साहसी, कोमल, राक्षसी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी राक्षसी। प्रश्न संख्या 23 पर आते हैं। निम्नलिखित में कौन सी रचना दिनकर जी की नहीं है? उर्वशी, रश्मिरथी, जूठन, कुरुक्षेत्र। इसका सही जवाब है जो जूठन जो है ये दिनकर जी की रचना नहीं है। प्रश्न संख्या 24 पर आते हैं। निम्नलिखित में कौन सी रचना दिनकर जी की है? सदियों का संताप, परशुराम की प्रतीक्षा, दरियाई, घोड़ा, रसातल, यात्रा। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी परशुराम की प्रतीक्षा। और आज के इस वीडियो के अंतिम प्रश्न पर आते हैं। दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? अर्धनारीश्वर, उर्वशी, हुंकार, कुरुक्षेत्र। तो दिनकर को उर्वशी के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी। और ये जो उर्वशी है रामधारी सिंह दिनकर की बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। और स्टूडेंट्स आपको ये प्रश्न बोर्ड में पूछता ही पूछता है। तो चलिए आज की वीडियो को समाप्त करते हैं और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इसे लाइक करें। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी इससे लाभ मिल सके। Thanks for watching.